हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं वोडाफोन आइडिया से रिलेटेड। क्यों करने वाले हैं? क्योंकि यहाँ पर कुछ यहाँ पर वीडियो भी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी आता हुआ नजर आया, इसके रिलेटेड न्यूज़ भी आई है, एज वेल एज चार्ट पे भी ये शेयर अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपको काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आता है। तो सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे, बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े हम हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने में फोकस करना और सीखने का तरीका है सबसे पहले वीडियोस जाके एक एक करके वीडियोस जाके देखिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। और दूसरी बात, आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको बारीकियां सीखनी है, STOCK MARKET में आप सीरियस है, तो आप हमारे चैनल, हमारे इस कोर्स को double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है। सबसे मेन आंसर होता है कि शेयर क्यों भागेगा, शेयर क्यों गिरेगा। ये आपको अगर जानना है तो आप इस कोर्स को एनरोल करिए, आपकी यहाँ पर 80% क्वेरी सॉल्व हो जाएगी, बाकी 20% STOCK MARKET में, STOCK MARKET अपने हिसाब से चलती है, ठीक है। वन टू वन क्लासेस है, पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स कंप्लीट होती साथ पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है। सिंपली जो पढ़ाया जाएगा छः महीने से लेके एक साल की प्रैक्टिस करिएगा, ओके, बैक टेस्ट करके देखिएगा, जो, जो आपको बताया जाएगा आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको यहाँ पर किस तरीके से मेहनत करनी है। और अगर साथ में काम भी करना है तो भी यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। हमारे साथ यहाँ पर कॉल, मैसेज, व्हाट्सएप के थ्रू यहाँ पर कॉन्टैक्ट करने के बाद आप हमसे जुड़ सकते हो और हमारे साथ जुड़ के हमारी जो STOCK MARKET की जर्नी है, ठीक है ना, आपने यहाँ पर देखा ही है हमारी किस तरीके से आ, हमारे शेयर मूव करते हुए नजर आते हैं, वो जर्नी आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। तो आप क्या कर सकते हो, आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, पंद्रह रुपए का ये स्टॉक है, ठीक है। आज के दिन सात सेवन पॉइंट फोर सेवन परसेंट भागता हुआ नजर आया है। मार्केट कैप की बात करें तो एक लाख करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। वोडाफोन आइडिया की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पहले कभी वोडा अलग और आइडिया अलग हुआ करता था, दोनों ने जॉइंट होके यहाँ पर वोडाफोन आइडिया ये बनाया है, ठीक है। इनके ऊपर अगर हम बात करें डेट काफी सारा है, ठीक है ना, इन्हें स्पेक्ट्रम वगैरह का यहाँ पर डेट देना है और उसी से रिलेटेड यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अगर आप यहाँ पर जाओगे यहाँ पर और आप डालोगे वोडाफोन आइडिया न्यूज तो आपको समझ में आता हुआ नजर आएगा कि वोडाफोन आइडिया से रिलेटेड यहाँ पर कुछ सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना। वोडाफोन आइडिया यहाँ पर जाएंगे तो आपको थोड़ा सा आइडिया पता, देखिए four G in focus in.
इंडिया, है ना। तो यहाँ पर super charging customer experience with ये जाके एक बार पढ़िए इनकी वेबसाइट को, है ना, पूरा का पूरा आइडिया आएगा। दो तीन दिन पहले की if I am not wrong ये खबर थी, ठीक है, उसी से रिलेटेड यहाँ पर ये है। तो जाके एक बार पढ़ेंगे ना, आपको पूरा का पूरा एक आइडिया नजर आएगा कि यहाँ पर किस चीज से रिलेटेड बातें हो रही है। तो जाके एक बार पढ़ लीजिए, आपको आइडिया यहाँ पर लग जाएगा। तो एक अच्छी न्यूज आई है in the sense short term में अगर मैं बात करूँ इस इन इन इसके शेयर से रिलेटेड, ठीक है, इस इनके फेवर में यहाँ पर एक अच्छी न्यूज आती हुई दिखाई दी है। बात करें और चीजों की तो यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी के यहाँ पर सात परसेंट की यहाँ पर जंप हुई है, ठीक है ना। क्या क्या पॉजिटिविटी है, क्या क्या नेगेटिविटी है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। अभी देखते हैं यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट। तो कंपनी का रिजल्ट भी साथ में आया है। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर दस दस हजार छह सौ सात करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर सेल्स है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो आपको समझ में आएगा चार हजार तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपए का यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। क्वार्टरली बेस पे थोड़ा सा नीचे है और यहाँ पर मार्जिन में भी अच्छा खासा सुधार आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। ओवरऑल यहाँ पर लॉस यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि कंपनी के पास अगर हम बात करें ना, बोरोइंग बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर आप देखिए कंपनी के पास बोरोइंग बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इन्हें यहाँ पर जो मैं आपको बताया हूँ कि इन्हें इतना ज़्यादा पे करना है और उस पर अगर इन्हें रिलीफ मिलेगा तो यहाँ पर अगर रिलीफ मिलेगा तो यहाँ पर भी इनका जो ये जो अभी घाटे में चल रहे हैं ना लगातार, यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट तक तो पॉजिटिव आ जाते हैं, ठीक है, बट यहाँ पर आते साथ इन, इनकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है जस्ट बिकॉज ऑफ बोरोइंग। और बोरोइंग यहाँ पर अब धीरे धीरे क्या हो जाएगी, फिर उसके अगर राहत मिलेगी तो यहाँ पर कम होती हुई नजर आ जाएगी। तो यहाँ पर कोई ना कहीं ये पॉजिटिविटी इनकी दिखाई देती है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ इस शेयर को कभी भी आप बाय करना ना, ठीक है ना, और के बारे में अगर सोच भी रहे हो तो कभी भी रिजल्ट के बेस पे यहाँ पर बाय मत करना। यहाँ पर जितना भी यहाँ पर एक्शन होगा ना सारा टेक्निकल बेसिस पे होगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म के व्यू से क्या लेना चाहिए, तो अभी भी बेशक से गवर्नमेंट है कभी यहाँ पर इस इन पे वो इम्पोज कर देती है, कभी नहीं करती, तो वो सब चीज़ का ऊपर नीचे चलता रहता है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। बात करें रिजर्व्स तो देखिए रिजर्व्स तो बिल्कुल ही पॉजिटिव से नेगेटिव में आ गए और बेहतरीन तरीके से नेगेटिव में, बोरिंग ज़्यादा है, ठीक है। और जो वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे थे वो भी यहाँ पर अब धीरे धीरे कम हो गए हैं, ठीक है ना। कंपनी का कैश भी छोटा मोटा ही पड़ा है और पॉजिटिव कैश फ्लोज है, बट यहाँ पर हम बात करें प्रमोटर्स धीरे धीरे एग्जिट करने की ही सोच रहे हैं। एफ आईज ने यहाँ पर देखिए इस पर्टिकुलर इसी महीने में, ठीक है ना, यहाँ देखिएगा इसी महीने में अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। ये पॉजिटिव फिगर हो सकता है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए, तो इस चीज को हमें थोड़ा सा गौर फरमाना है। और हम बात करें गवर्नमेंट की बात करें तो यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर वो हिस्सेदारी थोड़ी सी बेची है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास वो हिस्सेदारी आई है, तो पब्लिक ज़्यादा ऐसे छोटे शेयर, वोडाफोन आइडिया का नाम जैसे सुनते हैं ना तो I don't know, but उनके मन में पता ही नहीं कौन से एक गुलाब के फूलों की यहाँ पर वर्षा होने लग गई हो, इस तरीके के यहाँ पर होता हुआ नजर आता है। मैं ऐसे शेयरों को छूना पसंद नहीं करता क्योंकि छोटे मोटे शेयर होते हैं, बट बनाने के पीछे वीडियो बनाने के पीछे क्या है, एक तो पॉजिटिव न्यूज़ जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि एक बार जाके पढ़िएगा तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा, ठीक है ना। बाकी हम बात करें तो यहाँ पर अमोंग द टेक्निकल और एज वेल एज हम बात करें काफी सारे इन्वेस्टर्स के बीच में ना, यहाँ पर ये शेयर थोड़ा सा पॉजिटिव होता हुआ नजर आ रहा है। जो अभी तक नेगेटिव जर्नी थी, न्यूज के बाद पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहा है, और जब चीजें पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहे हैं तो न्यूज कभी ना कभी कोई ना कोई भी यहाँ पर इसे ड्राइव कर देती है। अब चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है, जानेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor, channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, वीडियो जाके देखिएगा, लाइक कमेंट शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इन नंबरों को नोट करके यहाँ पर साथ में कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। चार्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए एक लगातार गिरावट के बाद ये कंसोलिडेशन स्टेज वन की, स्टेज फोर के बाद स्टेज वन आती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना। बार बार यहाँ पर इस लेवल अठारह के रुपए के लेवल को यहाँ पर टच करता है, ठीक है, और बार बार इसी ये नीचे आता हुआ दिखाई देता है। तो अब यहाँ पर चार्ट में क्या दिखाई दे रहा है, चार्ट में अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाऊं अभी, तो मुझे यहाँ पर आपको पता चलेगा एक थ्री सी पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। थ्री सी पैटर्न होता क्या है, तो थ्री सी पैटर्न की अगर मैं बात करूँ, आप हमारे कोर्स में आओगे तो आपको यहाँ पर मैं आप बताता हुआ नजर आऊंगा उसका ब्रेकआउट हुआ है। तो अगर कोई यहाँ पर अटेम्प्ट करना चाहता है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, बट मैं आपको एक ऐप बता देता हूँ कि देखिए एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगेगा लगभग चौदह रुपये पचास पैसे का, तो यहाँ पर साठ रुपए से का आसपास का रिस्क हो गया, ठीक है ना। और जैसे ही शेयर भागना शुरू करता है, पहला TARGET लगभग सोलह रुपये अस्सी पैसे है, दूसरे TARGET की बात करें तो दूसरा TARGET यहाँ पर लगभग अठारह रुपये के आसपास है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूं, ये स्टेज वन से जैसे ही निकलेगा, स्टेज वन की एंट्री स्टेज वन से स्टेज टू में कब आएगा, यहाँ पर जब ये सोलह रुपये अस्सी पैसे को क्रॉस करेगा ना, तो यहाँ पर समझ में आएगा आपको। एक देखिए यहाँ पर complex cup with handle pattern भी बनता हुआ नजर आ रहा है। जैसे यहाँ से निकलेगा तो ये जाएगा सीधे के सीधे अट्ठाईस रुपए की तरफ, और अट्ठाईस रुपए अगर मैं यहाँ पर ही बात करूँ तो अट्ठाईस रुपए का एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस आ रहा है। अभी ज्यादा बातें नहीं करेंगे कि और कितने TARGET हो सकते हैं, ये यहाँ पर बहत्तर रुपए तक भी जा सकता है, सौ रुपए के पर भी जा सकता है, इतने ज्यादा यहाँ पर ओवर फैसिनेटिंग यहाँ पर बातें नहीं करेंगे, बातें सिंपली करेंगे, ठीक है ना। सबसे पहले यहाँ पर ये सत्रह, यहाँ पर ये जो सोलह रुपये, साढ़े सोलह रुपये का TARGET है, फिर अठारह रुपये कुछ पैसे का TARGET है, और फिर इसके बाद अट्ठाईस रुपये का TARGET यहाँ पर दिखाई देता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। और अगर हम टोटल ओवरऑल बात करें तो लगभग लगभग चौरासी परसेंट की अपसाइड दिखाई देती है, बट आपको मेरे कहने पर किसी और के कहने पर बाई करके चलना नहीं है, ठीक है ना। इसमें यहाँ पर आप कॉल और पुट का जब मैंने अभी बताया ना, उसके हिसाब से आप कॉल और पुट कॉल के हिसाब से भी खेल सकते हो, बट अपने फाइनेंशियल और के, के हेल्प लेके। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये होता हुआ नजर आ रहा है मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, कभी भी कुछ भी भाग रहा है, कभी भी कुछ भी गिर रहा है, ठीक है ना। रिजल्ट के बेसिस पर ज़्यादा अट्रैक्शन होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। मार्केट में आपको समझ में आएगा कि स्मॉल कैप मिड कैप 200 200 300 300 परसेंट भाग गया और एक साथ ही यहाँ पर नेगेटिव में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो भाग रहे हैं तो बाइंग भी हो रही है पर साथ में सेलिंग भी होती हुई नजर आ रही है। किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स में सेलिंग हो रही है, किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स में बाइंग हो रही है, है ना। तो जहां पर बाइंग हो रही है वहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है और ये सब चीजें जाननी है तो हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो और हमारे साथ कनेक्ट होकर यहाँ पर हमारे साथ काम कर सकते हो। Thank you so much, God bless.